जय श्री राम दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर की आधारशिला किसने रखी थी? अयोध्या राम मंदिर की आधारशिला किसने रखी थी? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन, अयोध्या के राम मंदिर का क्या महत्व है? अयोध्या के राम मंदिर का क्या महत्व है? आपका सही उत्तर हो जाएगा भगवान राम का जन्म स्थान, भगवान राम का जन्म स्थान। अगला क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर के मुख्य गुंबद की ऊंचाई कितनी है? अयोध्या राम मंदिर के मुख्य गुंबद की ऊंचाई कितनी है? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 141 फीट। अगला क्वेश्चन, साल 2019 में सुप्रीम कोर्ट के कितने जजों की बेंच ने अयोध्या मंदिर मस्जिद विवाद पर फैसला सुनाया था? साल 2019 में सुप्रीम कोर्ट के कितने जजों की बेंच ने अयोध्या मंदिर मस्जिद विवाद पर फैसला सुनाया था? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पाँच ने, पाँच जजों ने। अगला क्वेश्चन, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा दिवस कार्यक्रम के मुख्य यजमान कौन होंगे? राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा दिवस कार्यक्रम के मुख्य यजमान कौन होंगे? आपका सही उत्तर हो जाएगा नरेंद्र मोदी, श्री नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन, साल 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या मंदिर मस्जिद फैसले में मस्जिद के लिए कितने एकड़ भूमि आवंटित करने का फैसला सुनाया था? तो दोस्तों इसको पाँच एकड़ जमीन भूमि का आवंटित किया था। अगला क्वेश्चन, साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंस के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तर प्रदेश के उस समय मुख्यमंत्री थे ऑप्शन ए कल्याण सिंह, कल्याण सिंह। अगला क्वेश्चन, साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंसक के समय देश के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कौन थे? साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंस के समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? इसका सही उत्तर हो जाएगा option A H D Deve Gowda ने।
सही उत्तर हो जाएगा option C PV Narasimha Rao ने। अगला क्वेश्चन, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा है? अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा है? आपका सही उत्तर हो जाएगा सरयू नदी, सरयू नदी। अगला क्वेश्चन, राम मंदिर का भूमि पूजन किस वर्ष किया गया? राम मंदिर का भूमि पूजन किस वर्ष किया गया? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 2020, 2020। अगला क्वेश्चन, अयोध्या के राम मंदिर में कितने मंडपों का निर्माण किया गया है? अयोध्या के राम मंदिर में कितने मंडपों का निर्माण किया गया है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी पांच मंडपों का। अगला क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर के लिए रामलला की मूर्तियों को किसने बना, बनाया है? अयोध्या राम मंदिर के लिए रामलला की मूर्तियों को किसने बनाया है? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अरुण योगीराज, अरुण योगीराज। अगला क्वेश्चन, राम मंदिर का निर्माण करने वाले ट्रस्ट समिति का क्या नाम है? राम मंदिर का निर्माण करने वाले ट्रस्ट समिति का क्या नाम है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, अयोध्या के राम मंदिर का निर्माण किस शैली पर किया गया, किया जा रहा है? अयोध्या के राम मंदिर का निर्माण किस शैली पर किया जा रहा है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी नागर शैली, नागर शैली। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलाए गए अगरबत्ती का वजन कितना था? रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलाए गए अगरबत्ती का वजन कितना था? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पैंतीस किलोग्राम, पैंतीस किलोग्राम।
अगला क्वेश्चन, रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलने वाली अगरबत्ती कितने दिन में बनकर तैयार हुई? रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलने वाली अगरबत्ती कितने दिन में बनकर तैयार हुई? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, तीन से चार महीने। तीन से चार महीने, ऑप्शन डी, तीन से चार महीने। अगला क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर विवाद फैसले में कुल कितने दिन लगे थे? अयोध्या राम मंदिर विवाद फैसले में कुल कितने दिन लगे थे? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीस साल आठ महीना अट्ठाईस दिन। ऑप्शन ए, तीस साल आठ महीना अट्ठाईस दिन। अगला क्वेश्चन, रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलाए जाने वाली अगरबत्ती कितने फीट की है? रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जलाए जाने वाली अगरबत्ती कितने फीट की है? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक सौ पाँच फीट की। एक सौ पाँच फीट का। अगला क्वेश्चन, अयोध्या श्री राम मंदिर किस राज्य में स्थित है? अयोध्या श्री राम मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश राज्य में। उत्तर प्रदेश राज्य में। अगला क्वेश्चन, अयोध्या का पुराना नाम क्या है? अयोध्या का पुराना नाम क्या है? आपका सही उत्तर हो जाएगा साकेत। Option D, Saket.